Hello friend, welcome to my channel. दोस्तों एक बार फिर से हम आपके लिए लेकर आ गए हैं previous year के आए हुए क्वेश्चन पेपर। आइए आज हम सॉल्व करते हैं झारखंड डायट पीजीटी परीक्षा 2014 जीव विज्ञान का पेपर। आइए हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा जो है, देखेंगे यहाँ पे इसको। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा जो है ये देखते हैं, which of the following is the correct descending sequence of taxonomic categories. तो आपको बताना है ये जो सीक्वेंस दे रखे हैं इसमें से कोई जो एक सीक्वेंस सही होगा टैक्सोनॉमिक कैटेगरी जो मतलब क्लासिफिकेशन टैक्सोनॉमी है उसी के अकॉर्डिंग आपको जो करना है, कौन सा करना है, डिसेंडिंग आर्डर आपको बताना है यहाँ पे। तो हम आइए देखते हैं, इसमें दे रखा है class, order, division, family, species, tribes. ये क्या हो सकता है देखते हैं। उसके बाद देखते हैं फैमिली, आर्डर, जीनस। ये दूसरा क्या, फैमिली, आर्डर, जीनस, फिर से आर्डर, ये तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। तीसरा देखते हैं division, class, order, family, tribes, genus. हाँ ये हो जाएगा इसका फैमिली, आर्डर, डिवीजन, फिर से फैमिली आ गई, तो यानी कि ये भी नहीं होगा। तो जिसका जो सही आंसर हमारा होगा दोस्तों क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा क्या, आंसर नंबर सी, यानी कि division, class, order, family, tribes, genus. ये है आपका कौन सा आर्डर है, डिसेंडिंग आर्डर है ये आपका। तो ये आंसर हो गया इसका सी। आइए देखते हैं, आइए देखते हैं next question, question number two दे रखा है die nature lichen Piplangenna myelin is written by. ये आपको बताना है ये किसने रिटर्न किया है या किसने लिखा है, तो ये आपको बताना है। बैंथम हुकर हो सकते हैं, या फिर एंगलर एंड प्रेंटल हो सकते हैं, या फिर लीनियर एंड लीनियर हो सक लीनियस हो सकते हैं, या फिर हचिनसन हो सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर दोस्तों क्या होगा, तो ये किसके द्वारा लिखी गई थी ये बुक, ये है एंगलर एंड प्रेंटल। तो इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर दोस्तों। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में हम देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो दे रखा है यहाँ पे देख लेंगे, differential staining of bacteria on gram staining due to, मतलब पूछ रहा है कि ग्राम जो बैक्टीरिया है ग्राम स्टेनिंग जो होती है, स्टेन यूज किया जाता है, तो क्या डिफरेंस होता है दोनों में, यही बताना है, बैक्टीरिया के बारे में बताना है। तो difference in the cell wall layer component of the gram positive and gram negative, हाँ ये को ये तो बात एकदम सही है। दूसरा देख लेते हैं इसका, difference in the cell structure and gram positive and gram negative. तो इन दोनों में से ही एक आपको बताना है क्या है सही है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, difference in cell wall layer component of the gram positive and gram ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में दोनों की जो सेल वॉल होती है उनके कंपोनेंट्स में डिफरेंस होता है, ठीक है। तो अगर हम डिफरेंस की थोड़ी सी बात करें तो यहाँ पे थोड़ा और हम डिस्कस आपके साथ करना चाहेंगे। डिस्कस ये हमें करना है यहाँ पे कि जो ग्राम पॉजिटिव जो बैक्टीरिया हमारी होती हैं तो उनकी जो सेल वॉल होती है वो क्या होती है, वो थिक होती है। और जबकि ग्राम नेगेटिव की जो सेल वॉल होती है वो कैसी होती है, थिन होती है, मतलब पतली होती है। और ग्राम पॉजिटिव की क्या होती है, मोटी होती है, ठीक है। एक तो पॉइंट ये हो गया। दूसरी बात ये यहाँ पे देखेंगे तो जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया हमारे होते हैं, ग्राम पॉजिटिव की अगर बात करेंगे तो उसमें लिपिड का जो परसेंटेज होता है वो होता है, कितना होता है, वो होता है वन पॉइंट सॉरी वन से वन पॉइंट फोर परसेंट तक होता है। ये होता है ग्राम पॉजिटिव में। और अगर हम ग्राम नेगेटिव की अगर बात करें यहाँ पे तो ग्राम नेगेटिव में कितना होता है, इलेवन से स्टार्ट होता है और कितने ट्वेंटी टू परसेंट तक पाया जाता है। क्या पाया जाता है, इनकी जो सेल वॉल होती है उसमें लिपिड पाया जाता है। तो ये दूसरा डिफरेंस हो गया। एक थोड़ा सा डिफरेंस और हम देखने की कोशिश करें तो इनमें क्या हो जाएगा, अगर हम बात करें ग्राम पॉजिटिव की जो सेल वॉल होती है तो उसमें जो है, जो इसकी जो वाल होती है उसमें डबल रिंग स्ट्रक्चर होता है, जबकि नेगेटिव में फोर रिंग स्ट्रक्चर होता है। तो ये कुछ डिफरेंस हो गए इसके। तो आइए हम देखते हैं तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, इसका आंसर हमारा हो जाएगा ए नंबर। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है आपकी स्क्रीन पे दोस्तों। तो इसको देखेंगे, ruminant endosperm is present in which family. तो रूमिनेंट इंडोस्पर्म किस फैमिली में पाए जाते हैं तो आपको बताना है। आंसर भी आपको दिखाई दे रहा है, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, एनोनेसी। यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, एनोनेसी का मतलब क्या हो जाएगा, एनोनेसी जो फैमिली हमारी है इसमें जो है ruminate, ruminate endosperm is present in which family. तो ये क्या हो जाएगा, एनोनेसी फैमिली में रूमिनेट इंडोस्पर्म पाए जाते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है आपका क्वेश्चन नंबर फाइव। और क्वेश्चन नंबर फाइव में हम देख लेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या दे रखा है, which one is known as filamentous bacteria. तो इसमें से आपको बताना है कि इनमें से कौन सा फिलामेंटस बैक्टीरिया है, माइकोप्लाज्मा प्ला, प्लाज्मास दे रखा है, या फिर स्पायरो, स्पायरोकीट्स दे रखा है, या फिर एक्टिनोमाइसिटीज दे रखा है, या फिर विब्रियोज दे रखा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा आंसर नंबर सी, यानी कि एक्टिनोमाइसिटीज जो बैक्टीरिया हमारी है ये कैसे हैं, ये है फिलामेंटस बैक्टीरिया, ठीक है। तो ये आंसर इसका क्या हो जाएगा, एक्टिनोमाइसिटीज। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देख लेंगे क्या दे रखा है, cork screw shaped form of bacteria are. जो कार्क स्क्रू शेप्ड बैक्टीरिया हैं वो कौन से हैं आपको बताना है। कौन से होते हैं? बैसिलाई होते हैं या फिर इसका स्टाल्क्ड बैक्टीरिया होते हैं या फिर स्पायरोचेट्स होते हैं, स्पायरोकिट्स भी पढ़ते हैं इसको, स्पायरोकिट्स बैक्टीरिया होते हैं या फिर एक्टिनोमाइसिटीज होते हैं। तो इसमें जो हमारे ये होते हैं कार्क स्क्रू शेप्ड बैक्टीरिया, जो कार्क स्क्रू शेप्ड बैक्टीरिया जो होंगे कौन से होंगे? स्पायरोचीट्स। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर। आइए हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में हम देखेंगे ये क्वेश्चन हमारा सेवन है, question number seven, outside of the living cell the virus particle is called. जो बताया गया है लिविंग सेल के बाहर कोई भी वायरस पार्टिकल पाया जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, ये आपको बताना है। तो उसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, देख लेंगे हम सारे के सारे आंसर यहाँ पे देख लेंगे। क्या हो जाएगा, विरियान हो जाएगा कि कैप्सिड हो जाएगा कि ऑब्लिगेट पैरासाइट हो जाएगा कि नन ऑफ these. तो अगर हम कहें जो लिविंग सेल्स के बाहर रहते हैं तो जो आपके वायरस उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम कहते हैं क्या, विरियान। दोस्तों ये आप लोगों ने पढ़ा होगा पहले से, जानते भी होंगे। तो ये इन्हें हम क्या कहते हैं, विरियान कहते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर एट हमारा है। तो क्वेश्चन नंबर एट हमारा दे रखा है, क्या दे रखा है, इलेटीर elaterium elaterium a dangerous drug is obtained from. Elaterium एक हानिकारक कह सकते हो दवा है जो कहाँ पाई जाती है, इसको आपको बना बताना है। तो क्या हो जाए होगा इसका इक्बैलियम। ठीक, क्या हो जाएगा इसका सही आंसर, इक्बैलियम हो जाएगा, यानी कि आंसर नंबर फर्स्ट हो जाएगा इसका। ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर नंबर फर्स्ट हो जाएगा। आइए हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है क्वेश्चन नंबर नाइन है, और क्वेश्चन नंबर नाइन में हम देख लेंगे क्या है, scientific name of Indian telegraph plant. Telegraph scientific name Indian telegraph plant का आपको बताना है क्या होगा। इंडियन टेलीग्राफ प्लांट का साइंटिफिक नेम हमारा क्या होगा देख लेंगे, दे रखा है। इसका जो सही आंसर हम डायरेक्टली दोस्तों आपको बता देते हैं, डेस्मोडियम गायरी गायरेंस। ठीक है, गायरेंस हो जाएगा, डेस्मोडियम गायरेंस हो जाएगा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, सी नंबर। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दे रखा है क्या, AIDS virus contain. AIDS virus मतलब जो वायरस हमारा एड्स का एचआईवी वायरस है उसमें क्या पाया जाता है, तो आपको बताना है। डीएनए ओनली, केवल डीएनए पाया जाता है, आरएनए ओनली, केवल आरएनए पाया जाता है, RNA DNA plus protein, R DNA plus protein पाई जाती है ये, या फिर आरएनए प्लस प्रोटीन। तो अगर मोस्टली जो वायरस होते हैं उनमें मोस्टली जो जेनेटिक मटेरियल होता है क्या होता है, वो आरएनए होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर दोस्तों हो जाएगा हमारा क्या, डी नंबर। तो ये थे कुछ आज के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन और इस पेपर को हम कंटिन्यू करेंगे दोस्तों, जिससे कि आपका फ़ायदा होना निश्चित ही है। ठीक है, तो जितने भी वीडियो प्रीवियस पड़े हुए हैं उनको दोस्तों देख लेंगे, और जो दोस्त हमारे नए हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस पे हम सॉल्व करा रहे हैं previous year के आए हुए बायोलॉजी के पेपर के क्वेश्चन। दोस्तों थैंक यू.